हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं brand new C B R one fifty R के बारे। जी दोस्तों, इस वीडियो में हम upcoming Honda C B R one fifty R के बारे में बात करेंगे। देखिए दोस्तों, आप लोगों को पता है इंडियन मार्केट में अभी जो 150 बाइक है उसका क्रेज़ बहुत ज़्यादा है और ख़ासकर दोस्तों जो फेयरिंग स्पोर्ट बाइक होती है उनका क्रेज़ बहुत ज़्यादा है। जैसे आप देख सकते हैं कि जो आर एन फाइव है दोस्तों, उसे कितना ज़्यादा पसंद किया जा रहा है इंडियन मार्केट में। लेकिन दोस्तों आपको पता है होंडा की तरफ से कोई भी ऐसी फेयरिंग बाइक इंडियन मार्केट में नहीं आती है और जाहिर सी बात है दोस्तों, हम चाहते हैं कि ये बाइक इंडियन मार्केट में लॉन्च होना चाहिए। सो आज के इस वीडियो में यही बात करने वाले upcoming C B R one fifty R के बारे में। I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्लस इंपॉर्टेंट होने वाली है। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर चैनल पे आप पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सके। सो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं C B R one fifty R के बारे में कि इंडियन मार्केट में कब तक आ सकती है और दोस्तों ये बाइक आएगी तो उसका क्या प्राइस जा सकता है। देखिए दोस्तों, ज़्यादा मुझे लगता है कि होंडा की जो C B R one fifty R है, होंडा इसे जल्दी इंडियन मार्केट में लॉन्च करेगी, क्योंकि दोस्तों अभी इंडियन मार्केट में 150 बाइकों का क्रेज़ काफ़ी ज़्यादा है, पहला रीज़न। दूसरा कारण ये दोस्तों, कंपनी इसे इंडियन मार्केट में कब तक लाएगी तो ये तो मैंने आपको बताया प्राइस क्या हो सकता है। तो ये मुझे लगता है दोस्तों सी बी आर जब आएगी तो उसका मिनिमम आप प्राइस मान के चलिए वन लाख सेवेंटी थाउजेंड, एक लाख सत्तर हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये बाइक एक्स रूम प्राइस देखने को मिल सकती है, जो कि मेरे हिसाब से दोस्तों अच्छा प्राइस है। आप इसे बहुत ज़्यादा प्राइस नहीं कह सकते। चलिए आ जाते हैं दोस्तों अब इस बाइक के बारे में। सबसे पहले दोस्तों इस बाइक के फ्रंट लाइट्स में आते हैं। दोस्तों सी बी आर में फ्रंट में आपको जो लाइट देखने को मिलती है, आपको फुली एल ई डी जो लाइट है आपको इस बाइक में देखने को मिलती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कंपनी ने फुली एल ई डी जो लाइट है इस बाइक में ऑफर किया है, जिसमें एक लो बीम है और एक हाई बीम है, प्लस दो L E D D R L light भी आपको बाइक में देखने को मिलती है। एंड दोस्तों नो डॉट एयर की लाइट की इल्यूमिनेशन प्लस जो विजिबिलिटी है वो भी दोस्तों आपको इस बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। I don't think आपको यहाँ पे कोई भी एक्स्ट्रा फॉग लाइट लगाने की नीड है। प्लस टर्न सिंगल लाइट भी आपको C B R one fifty R में एल ई डी देखने को मिल जाता है। दोस्तों फ्रंट में इस बाइक में जो सस्पेंशन आते हैं वो आपको यू एस डी यानी कि अपसाइड डाउन जो सस्पेंशन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलते हैं। ये दोस्तों कंपनी ने यहाँ पे यू एस डी फॉक सस्पेंशन इस बाइक में ऑफर किया है। एंड अगर दोस्तों बात कर ले इस बाइक के फ्रंट टायर साइज के बारे में तो फ्रंट में हंड्रेड एटी सौ अस्सी के आसपास के जो टायर साइज है वो आपको बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाता है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों अब इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। दोस्तों सी बी आर में इंजन टाइप में आपको one, one double five C C का, सॉरी, वन फोर्टी नाइन सी सी का liquid cool four stroke S O C single cylinder जो इंजन है आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में, दोस्तों ये इंजन मैक्सिमम पावर में लगभग 18 पी एस के आसपास की पावर जनरेट करता है। इसमें आपको लगभग फिफ्टीन के आसपास का जो टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। मतलब बाइक में आपको जो पावर एंड टॉर्क है वो भी आपको बाइक में बहुत अच्छा देखने को मिलता है। और दोस्तों 150 सेगमेंट के हिसाब से अगर आप जाए तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस आपको बाइक में मिल रही है। फ्यूल सिस्टम में दोस्तों इस बाइक में आपको एफ आई देखने को मिलता है, इसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहता है। साथ में ये छः, छः गियर के साथ में आएगी। बोर साइज 57.3 एम एम का रहेगा। स्ट्रोक साइज आपको बाइक में लगभग दोस्तों जो है 57.8 के आसपास का टॉर्क आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। एंड में दोस्तों आपको बता दूं इस बाइक में आपको नॉर्मल छः गियर मिलेंगे, प्लस आपको बाइक में जो स्लीपर क्लच है वो भी आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। तो ये दोस्तों इस बाइक का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों इस बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं इस बाइक में आपको लगभग 40 टू 45 के आसपास का जो माइलेज है वो आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। प्लस आपको बाइक को बता दूं जीरो टू हंड्रेड में इसको लगभग 10 सेकेंड के आसपास के लगते हैं। इसकी जो टॉप स्पीड है वो लगभग आपको दोस्तों बता दूं 140 टू 145 किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो टॉप स्पीड है वो आपको बाइक में देखने को मिल जाती है। अब आते हैं इस बाइक के रियर प्रोफाइल में। टेल लाइट में इस बाइक में आपको एलईडी देखने को मिल जाता है जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। रियर में इस बाइक में आपको 130 70 के आसपास के टायर साइज आपको बाइक में मिलेंगे। प्लस रियर में इस बाइक में आपको बता दूं दो सौ बीस एम एम के आसपास की डिस्प्ले मिलती है। प्लस रियर में आपको बाइक में जो मोनोशॉक सस्पेंशन है वो आपको बाइक में देखने को मिलता है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के स्पीडोमीटर के बारे में। दोस्तों स्पीडोमीटर में इस बाइक में आप लोगों को फुली जो डिजिटल मीटर है वो आपको बाइक में देखने को मिलेगा। इसमें आपको जो काफ़ी सारे फीचर है वो आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें दोस्तों आप लोगों को बाइक में speedometer, tachometer, trip meter, odometer clock, ABS light, fuel gauge, service reminder, low oil indicator, low battery indicator, distance empty indicator, service reminder, ये सारे फीचर आपको बाइक में देखने को मिलते हैं। मतलब फीचर वाइज भी बाइक बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है। अब दोस्तों कौन कौन C B R one fifty R का इंडियन मार्केट में वेट कर रहा है वो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। I hope बहुत जल्द आपको ये बाइक इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगी। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।